विषया विनिवर्तन्ते
विषया विनिवर्तन्ते।
निराहारस्य देहिना
निराहारस्य देहिनां
रसवर्जं रसोऽप्यस्य
रसोवर्जं रसोऽपि यस्य
परं दृष्ट्वा निवर्तते।
परं दृष्ट्वा निवर्तते।
परं दृष्ट्वा निवर्तते।
विषया विनिवर्तन्ते
विषया विनिवर्तन्ते।
निवर्तन्ते।
निराहारस्य देहिना
निराहारस्य देहिनां
रसवर्जं रसोऽप्यस्य
रसोवर्जं रसोऽपि यस्य
परम दृष्ट्वा निवर्तते।
परं दृष्ट्वा निवर्तते।
तो यहाँ भगवान बता रहे हैं सेंस एंजॉयमेंट के बारे में कि एक व्यक्ति जिसको इंद्रिय के प्रति लालसा है, हम सबके मन में, क्योंकि जब तक शरीर में इंद्रियाँ हैं तो इंद्र विषय वस्तु के प्रति आकर्षण होना ये स्वाभाविक है। तो लेकिन तो बता रहे कि यद्यपि एक व्यक्ति को सेंस एंजॉयमेंट या किसी भौतिक वस्तु से दूर रखा जाए, लेकिन फिर भी उसके मन में उसको पाने की लालसा रहती है। जैसे फॉर एग्जांपल अगर किसी को डायबिटीज़ है तो उसको आप मीठा से कितना दूर रखो, लेकिन जैसे ही मीठा उसके सामने आएगा उसके मन में इच्छा आएगी। इच्छा तो आप रोक नहीं सकते ना, तो वो माइंड माइंड में वो उसको खाता रहेगा, मतलब वो मीठा खाता रहेगा, है ना। तो क्या होता है, ये हम ग्रॉसली ना करें कोई भी काम, लेकिन सटली माइंड में चलता रहता है, अरे अरे काश मुझे वो मिल जाता, बड़ा मज़ा आता, ऐसे आनंद ऐसे आता है, फील आता है। तो लेकिन ये क-, अगर हमें भगवान क्या बोल रहे हैं, परम दृष्ट्वा निवर्तते, अगर हमें ऊंचा स्वाद नहीं मिलेगा तो क्या होगा, हम ये बाय फोर्स रोक नहीं पाएंगे। इस बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये कि अगर आ-, हम भक्ति में ऊंचा स्वाद एक्सपीरियंस नहीं कर रहे हैं भगवान की भक्ति में, तो बहुत समय तक हम अपने इंद्रियों को रोक नहीं पाएंगे। इसलिए कई बार देखा गया कि भक्तों में चार नियम भी वो तोड़ देते हैं, क्योंकि वो बाय फोर्स उसको कंट्रोल कर रहे हैं, कंट्रोल कर रहे हैं अपने, अपने इंद्रियों को। जैसे मान लो कोई व्यक्ति पहले स्मोकिंग करता होगा या नॉनवेज खाता होगा या ड्रिंकिंग करता होगा और वो भक्ति में आ गया सडनली, तो हमने देखा है कि वो बाय फोर्स, क्योंकि भक्तों ने कहा है मंदिर जाना है, तो रोक देता है, अपने सारे चीज़ों को एकदम कट कर देता है। बट थोड़ा दिन वो प्रैक्टिस करता है, करता है, करता है, एक महीना, दो महीना, छः महीना, लेकिन अगर उसके बाद उसको ऊंचा स्वाद नहीं मिल रहा है, अगर उसको आ, भक्ति में उतना टेस्ट नहीं आ रहा है या हरिनाम में रुचि नहीं आ रही है, भगवान की सेवा में रुचि नहीं आ रही है, तो आप देखोगे वापस रिलैप्स कर जाएगा।
और फिर वो वापस से वो सारे बुरे आदतों में चल जाएगा। इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है to get the higher taste. हाँ, हायर टेस्ट क्या है? ऊंचा स्वाद। जड़ सुख के ऊपर होकर के तीन प्रकार के आनंद होते हैं। एक होता है जड़ आनंद। जड़ आनंद मतलब जो हम लोग को इंद्रिया से जो आनंद मिलता है, जैसे हमने कुछ खाया उसका आनंद, कुछ देखा उसका आनंद, सुना इसका आनंद, जड़ आनंद। उसके ऊपर जो है वो एक स्वर्ग का आनंद है, हम्म, स्वर्गीय रस, जो हमें फैमिली रिलेशनशिप और बच्चे, पत्नी, परिवार, ये सबसे मिलता है, जो ये स्वर्गीय आनंद है। अब उसके ऊपर भी एक आनंद, इसको बोलते हैं वैकुंठ आनंद, हम्म, जो उसको परमानंद भी बोलते हैं, जो भगवान के सानिध्य में हमें वो आनंद मिलता है। तो जब हम बहुत अच्छा कीर्तन होता है, भगवान का कोई सुंदर लीला सुनते हैं या भगवान का सुंदर विग्रह का दर्शन करते हैं, तो वो जो एक सुख है, या भक्तों के संग में जो वो सुख है, साथ में आने के बैठ के चर्चा करते हैं, बहुत आनंद आता है, वो वैकुंठ आनंद है। तो अगर हम लोग उस आनंद को एक्सप्रेस नहीं करेंगे अपने जीवन में धीरे धीरे, तो क्या होगा, ये जो जड़ानंद है ये बहुत स्ट्रांग हो जाता है फिर, क्योंकि आपको आनंद चाहिए ही चाहिए। हमारा स्वरूप है सच्चिदानंद, हम बिना आनंद के नहीं रह सकते, इट इज़ इम्पॉसिबल। हम, हम कोई जड़ वस्तु नहीं है, हम चेतन वस्तु है। तो वो आनंद, इसलिए हम एक भक्तों को क्या करना चाहिए कि we have to find out, हमें पता करना होगा कि मेरा वैकुंठ आनंद कहाँ से मिल रहा है मेरे को, चाहे वो भागवतम पढ़ने से हो, चाहे वो हरिनाम जप से हो, चाहे वो डीटी का दर्शन से हो, चाहे वो भक्तों के संग में आने से हो, हाँ, चाहे वो कीर्तन से हो। तो कोई भी ऐसा चीज़ हो जिससे हमें वैकुंठ आनंद मिलता है, उसके लिए प्रयास करना चाहिए, उसके लिए एंडेवर करना चाहिए। और तब जाके जब आपको वो हायर टेस्ट मिलेगा, परम दृष्टवा निवर्तते, क्योंकि वो आपको हायर टेस्ट दिख रहा है, आप लोअर टेस्ट। अभी देखिए बहुत अच्छा इसमें बड़ा है दृष्टुआ। दृष्टुआ मतलब क्या है? दिख रहा है आपको वो चीज़, वो सुख आपको दिख रहा है, भले ही आपको मिला ना हो, भले ही एक्सपीरियंस भी ना हो, लेकिन आप कन्विंस हो कि मुझे वो सुख मिलने वाला है। तो हम हायर कॉस्ट के लिए लोअर चीज़ छोड़ देते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल, अगर एक बच्चा है जिसको दिख रहा है कि मेरे को जाके मैं फर्स्ट आने वाला हूँ क्लास में, तो मुझे प्राइज़ मिलेगा या मेरे माँ बाप का नाम होगा, रोशन होगा मुझे, वो दृष्टुआ उसको दिख रहा है, इसलिए वो अभी खेल कूद को बंद कर देता है या टीवी कम देखता है, मोबाइल को बंद कर देता है क्योंकि एग्ज़ाम आ रहा है। दृष्टुआ दिख रहा है उसको। वैसे ही भक्तों को दृष्टुआ उसको दिखता है वो सुख, अरे एक दिन मैं भी जाऊंगा भगवत धाम, एक दिन मैं भी कृष्णा के साथ मिलूंगा और मैं भी जो अपने सच्चिदानंद रूप में जो भगवान की सेवा करूंगा। वो प्लेजर जब उसको दिखता है तब वो नीचे का सुख छोड़ देता है सारा, ना। तो इसलिए कई बार लोग हमें कहते हैं अरे आप ब्रह्मचारी कैसे बन गए, आप सब कुछ छोड़ दिए, ऐसे कैसे। वही दृष्टवा हमको दिख रहा है वो चीज़, कह रहे कि वो चीज़ मेरे को मिलने वाला है। हाँ, तो अब उसको रियलाइज रियलिटी में लाने का काम है, वो है साधना भक्ति, वो जब हम साधना कर रहे हैं। तो इसलिए ये बहुत इंपॉर्टेंट श्लोक है ये, और ये हर एक साधकों के लिए बहुत ज़रूरी है इस पर। तो इस पर प्रयास करना चाहिए कि we have to experience higher taste, otherwise हम नहीं टिक पाएंगे भक्ति में, मुश्किल हो जाएगा आगे जा करके। Thank you, Hare Krishna.
यदा यदा हि धर्मः।